Hello and Welcome friends, आज के इस वीडियो में जो कि Tally Prime की होने वाली है, हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हम कमपणी बना सकते हैं, Tally Prime में, बात करें Tally ERP9 की तो वहाँ पहले ही सीख चुके हैं, कैसे हम कमपणी बनाते हैं, इसके साथ ही साथ हम ये भी सीखेंगे कि अगर कमपणी बनाते समय कुछ mistake हो जाए तो उसे हम alter करके सही कैसे करेंगे ठीक है तो चलिए start करते हैं और सबसे पहले tally prime को open कर लेते हैं तो ये नया version आया हुआ है और tally prime को ये हमने open किया है अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर tally prime में हम rama enterprises नाम की company में पहले से मौझूद है हमें नई company create करनी है तो हमें keyboard से f3 button प्रेस करना है function button f3 आपके वाल प्रेस कर दीजिए अगर आप चाहते हैं कि rama enterprises में कुछ changing करें तो आप यहाँ से alter company पर जा सकते हैं फिलाला में create company पर जाना है तो आप navigation बटन का प्रियोग करें और आ जाएगा भरने के लिए ठीक है अमन ट्रेडर्स इसी नाम से हम company बनाने वाले है ठीक है तो यह अमन ट्रेडर्स कर दिया हमने अब यहाँ पर address आएगा तो जो भी address है वो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ new colony वेवरिया यह address है हमारा तो यह company का address हमने डाल दिया यहाँ पर औ उत्राकंड और उत्रपुदेश यूज से जुड़े हुए सारे नाम डिस्पले हो जाएंगे मैं यहाँ से उत्रपुदेश चूज कर लूँगा navigation button का प्रियों करके country अपने आप आ जाएगी जब state चूज कर रहा हूँ तो यहाँ पर pin code आएगा तो आपके जिले का जो भी pin code हो डिस्टिक का जो भी pin code हो यहाँ पर डाल दें telephone number, mobile number, website यहाँ चीज़े डाल दीजे और यहाँ पर आएगा financial year begins from तो एक बात मैं आपको पहले भी बता दूँ और टेली यारपी 9 के वीडियो में भी मैंने बताया था कि financial year क्या होता है financial year एक अपरेल से जो भी हम अपने एक अपरेल ही रखना है, काम आपका कब से शुरू हो रहा है, वो यहाँ से देना है, तो यहाँ पर मैं एक अपरेल ही दे देता हूँ, आपका जब से शुरू हो रहा हूँ, वो दे दीजे, enterprise करके इसको करा लिजे, accept, तो यह हमारी company बन करके त्यार हो जाएगी, इसके बा है, और enable interest calculation, ठीक है, इसको no रखा है, तो जो भी settings आपको जैसे भी करनी हो, यहाँ पर देख लीजे, ठीक है, मैंने फिलहाल discount नहीं दिया है, यहाँ पर देखिए, use discount column in invoice, तो यह discount column हमने दिया नहीं है, और यहाँ पर एक और option है, use separate actual and build quantity columns in invoice, तो यह कुछ हमने अभी enable नह कर लेता हूँ, इसको भी accept करा लेता हूँ, तो यह हमारे पास बन करके त्यार हो गई, amount traders नाम की company, अब हमें Rama enterprises को close करना है, क्योंकि इस company में हमें कामी नहीं करना, तो Rama enterprises को close करने के, फिर keyboard से आप F3 button प्रेस कीजिए, किसको close करना चाहते है, Rama enterprises को तो, और set company पर हमें जाना ह Rama enterprises यहां पर आ गया, ठीक है, अब यह highlight हो चुका है, Rama enterprises, अब हमें वापी से क्या keyboard से प्रेस करना है, F3 button ठीक है, अब shut company पर जाना है आपको ठीक है, और यहां से Rama enterprises के जा करके, और यहां से Y प्रेस कर दीजेगा, तो यह Rama enterprises जो company है, वो close हो जाएगी, ठीक है, तो इस तरह से हमने company बनाना सीख लिया, और कैसे हम close करेंगे, यह भी सीख लिया, अब मान लीजे कि Rama traders company बनाते समय, कुछ mistake हो गई हो आपसे, तो वो कैसे सही करेंगे, तो keyboard से आपको कुछ नहीं करना है, F3 button ही प्रेस करना है, और जाना है, अल्टर option पर, यहां से अल्टर option पर चले है, आप वहां से जाकर के सही कर सकते हैं, आप उत्तर प्रदिश है, तो यहां से change कर लूँगा, उत्तर प्रदिश कर लूँगा, यह इंडिया हो गया, और सारी किट सारी detail तो सही ही है, तो इस तरह से आप alter भी कर सकते हैं, company वो, ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हमने जाना, कि हम टैली प्राइम में किस तरह से company create कर सकते हैं, और किस तरह से company में बनी हुई चीजों को alter कर सकते हैं, साथी साथ financial year के भी बारे में जाना, तो अगर आप, अब आपको यह वीडियो पसंद आए, तो इसे share कर सकते हैं, और और अधिक जानकारी के लिए, हमारे channel को subscribe करिए, bell icon को press करिए, thank you for watching this video